गीता जी का सांखियोगी नामक दूसरा अध्याय प्रारंब होता है। अरजुन के प्रश्णों को भगवान श्री किष्ण के साथ संजय भी सुन रहते हैं। संजय भितराश से बोलते हैं। इस प्रकार करना से व्यापत और आश्यों से पूर और व्याकुन नित्रों वाले शोक्युक्त उस अरजुन के प्रती भगवान मधुसुदन ने ये वचन का। श्री भगवान बोले। हे अरजुन तुझे इस आसमय में यह मोग किस हेतू से प्राप्थ हुआ। क्योंकि ना तो ये स्रेष्ट पुर्षो द्वारा आजृत है, ना स्वर्ग को देने वाला और ना किर्थी को बढ़ाने वाला है। इसलिए हे अरजुन नपुन सक्ता को मत्प्राप्थ हुआ। तुझमें ये उचित नहीं जान पड़ता। हे परतम, हरदय की तुक्ष दुरबलता को त्याक कर युद्ध के लिए ख़डा हो जा। अरजुन बूले हे मदुसुदन, मैं गड़भूमी में किस प्रकार बालों से भिश्रूं पिता ह। और दुणा चारे के वरुद्ध ड़़ूंगा। क्योंकि हे अरिसुदन वे दोनों ही पूजिनी हैं। इसलिए इन महानु भाओ गुरुजनों को ना मारकर मैं इस लोग में बिख्षाकान भी खाना कल्यान कारक समस्ता। क्योंकि गुरुजनों को मारकर भी इस लोग में रक्त से सने हुए अर्थ और काम रूप भोगों को तो मैं भोगूंगा हूए। हम ये नहीं जानते कि हमारे लिए युद्ध करना और ना करना इन दोनों में कौन था स्रेश्ट है। और ये भी नहीं जानते कि उन्हें हम चीतेंगे या वे हमको जीतेंगे। और जिनको मारकर हम जीना भी नहीं चातें। वे ही हमारे आत्मियें दित्तराश के पुद्र हमारे मुकाबले में हमारे विरुत खड़े हैं। इसलिए कायरता रूप दोश से उपहत हुए स्वभाव वाला तधा धर्म के विशे में मोहिचित हुआ मैं आपसे पूस्ता हूँ जो साधन निश्चित कल्यानकारक हो। वह मुझे बताईए मैं आपकी श्रण में हूँ मैं आपका सिश्य हूँ मुझे सिख्षा दीजिये मदुस्तान क्योंकि भूमी में निसकंटक धन्यद्धान संपन राज्य को देवताओं के स्वामितने को प्राप्ध होकर भी मैं उस उपाई को नहीं देखता हूँ जो मे यह स्पस्ट कहका चुट होगा यह भरंद्वजिये दिस्प्रास्ट अंदर यामी श्री किष्ण महराल दोनों से नाओं के बीच में शोग करते हूए इस अर्जुन को हसते हूए यह वचन कहने लग श्री भगवान बोले यह अर्जुन तू ना शोग करने योगी मनुश् और पंडितों के से वचनों को क्यूं कहता है परंतु जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडिजन शोग नहीं करते हैं ना तो ऐसा ही है मैं किसी काल में नहीं था तू नहीं था अत्वा यह राजा लोग नहीं थे और ना ऐसा ही है कि इससे आगे हम सम नहीं रहेंगे जैसा जीवात्मा को इस तेह में बालकपन, जवानी और रिधा वस्ता प्राप्त होती है वैसे ही अन्य शरीर की भी प्राप्ती होती है उस विशे में धीर पुरुष मोहित नहीं होता हे कुंति पुत्र, सर्दी, गर्मी और सुख दुख को देने वाले इंद्री और विश्यों के संयोग तो उत्पत्ती, विनाश शील और अनिंती है इसलिए हे भरस्ष्ट उनको दूख सहन कर क्योंकि हे पुरुष्ष्ट, दुख, सुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष्ट को इंद्री और विश्यों के संयोग व्याकूल नहीं करते वो मोक्ष के योग होता है असत्वस्तू की तो सत्ता नहीं है और सत्त का अभाव नहीं है इस प्रकार इन दोनों को ही तत्वत तत्वगानी पुरुषोद्वरा देखा गया है नास रहित तो तू उसको जान जिससे यह संपून जगत दिर्शिवर्ग व्याब्त है इस अवनाशी का विनास करने में कोई समर्थ नहीं इस नास रहित अप्रमय नित्य सरूप जिवात्मा के ये सब शरीर नाशवान कहें इसलिए हे भरतमशी अरजुन तू युद्धकर जो इस अत्मा को मरने वाला या मारने वाला समस्ता है तथा जो इसे मरा मानता है पर नहीं जानते क्योंकि यहां अत्मा वास्तों में ना किसी को मारता है और ना किसी के द्वारा मारा जाता है यहाँ आत्मा किसी काल में भी ना तो जनता है और ना मरता है और ना यहाँ अपन होकर फिर हूने वाला ही क्योंकि यहाँ अजन्मा नित्य सनातन और पुरातन सरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता है। ये प्रिधापुत्र अर्जुन जो पुरुष इस आत्मा को नाश रही थे नित्य अजन्मा और अव्यय जानता है वह पुरुष कैसे किसको मरवाता है और कैसे किसको मालता है जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर दूसरे नए वस्त्रों को धरान करता है वैसे ह सुखा नहीं सकता क्योंकि यहाँ आत्मा अक्षेद है यहाँ आत्मा अदाय है यहाँ अक्लेद है और निसंदह अशोश है यहाँ आत्मा नित्य सर्वव्यापी अजल स्थिर रहने वाला और सनातन है यहाँ आत्मा अवेक्त है यहाँ आत्मा आचिंति है यहाँ आत्मा विकार रहित कहा जाता है इसलिए हे अर्जुन इस आत्मा को व्युक्त प्रकार से जान कर तु शोग करने को योगी नहीं है अर्था तुझे शोग नहीं करना चाहिए किन्तु यदि तु इस आत्मा को सदा जन्मने वाला तता सदा मरने वाला मानता है तो भी हे माभाव तु इस प्रकार शोग करने को योगी नहीं है क्योंकि इस मानता के अनुसार जन्मे हुए की मृत्यू निश्चित है और मरे हुए का जन्म निश्चित है इससे भी इस बिना उपाय वाले विशे में तू शोक करने योगी नहीं है। ये अरजुन संपून प्राणी जन्म से पहले आप रकट थे और मरने के बाद भी आप रकट हो जाने वाले हैं केवल पीच में ही प्रकट है। फिर ऐसी स्थिती में क्या सोक करने हैं। क्योंकि एक महापुरुशी सात्मा को आश्चरेकी भादी देखता है और वैसा ही दूसरा कोई महापुरुशी इसके तत्व का आश्चरेकी भादी वर्णंग करता है। यदा दूसरा कोई अधिकारी पुरुशी इसे आश्चरे की भाती सुनता है और कोई ना कोई तो सुन कर भी इसको नहीं जाना है। हे अर्जुन ये आत्मा सबके शरीर में सदाही अवध्य है। इस कारण संपून प्राणियों के लिए तू शोक करने योगी नहीं। और अपने धर्म को देख कर भी तू भै करने योगी नहीं। अर्थात तुझे भै नहीं करना चाहिए। क्योंकि शुक्त्री के लिए धर्म युक्त युद्धु से बढ़कर दूसरा कोई कल्यालकारी करते व्य नहीं। हे पार्थ अपने आप राप्त हुए और खुले हुए सरके द्वार रूप इस प्रकार के युद्धु को भागिवान शुत्री लोग ही पाते हैं। इन्दु यदि तु इस धर्म युक्त युद्ध को नहीं करेगा तो स्वधर्म और कीर्थी को खोकर पाप को प्राप्त होगा। और सभी लोग तेरी बहुत कालत रहने वाली अप कीर्थी का भी कथन करेंगे। और गणमानी पुरुष के लिए अप कीर्थी मरण से भी पलकर होती है। और जिनकी दृष्टी में तु बहुत पहले सम्मानित होकर अब लगता को प्राप्त होगा। वे महारती लोग तुझे भै के कारण युद्ध से हटा हुआ मानेंगे। तेरे वैरी लोग तेरे सामर्थ की निंदा करते हुए तुझे बहुत से ना कहने योगी वचन भी कहेंगे। उससे अधिक दुख और तुझे क्या होगा। या तो तु युद्ध में मारा जाकर स्वर्प को प्राप्त होगा। अध्वा संग्रा में जीत कर बुथवी का लाचिप होगेगा। इस कारण हे अरजुन तु युद्ध के लिए मिश्य करके ख़ला होगा। जै पराजय लाभानी और सुक्दुख को समान समझ कर। उसके बाद युद्ध के लिए तयार होगा। इस प्रकार युद्ध करने से तु पाप को नहीं प्राप्ठ होगा। हे पार्थ ये बुद्धी तेरे लिए ज्ञान योग के विशे में कही गई है। और अब तु इसको कर्म योग के विशे में सुन। जिस बुद्धी से युक्त हुआ तु कर्मों के बंदन को भली भाती त्याग देगा अर्थात सर्वता नस्ट कर डालेगा इस कर्म योग में आरंब का अर्थात बीज का नाश नहीं है और उल्टा फल रूप दूश भी नहीं है बलकि इस कर्म योग रूप धर्म का थोला सा भी साधन जन्मम्रत की रूप महान भैसे रक्षा कर लिता है है अर्जुन इस कर्म योग में निश्चयात्मिका बुद्धी एक ही होती है किन्तु अस्थिर विचार वाले विवेखिंग सकाम मनुष्यों की बुद्ध्या निश्चय ही बहुत विद्वाली और अनंत होती ह वे अर्जुन जो भूगों में तन्मय हो रहे हैं जो कर्म फल के प्रशंशक वे दिव्याक्यों में ही प्रिती रखते हैं जिनकी बुद्धी में स्वर्ग ही परमप्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बलकर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है ऐसा कहने वाले वे करने वाली है उस वानी द्वारा जिनका चित हर लिया जाता है चो भोग और एश्वरों में अत्यंत आसकते हैं उन पुर्शों की परमात्मा में निश्यात्मिका बुद्धी नहीं होती है अर्जुन वेद उप्युक्त प्रकार से तीन गुणों के कार्यूप समस्त भोगो और उनके सात्मों को प्रदिबादन करने वाले हैं इसलिए तुम उन भोगो और उनके सात्मों में आशक्तिहीन हर्श शोकादी त्वंदो से रहित नित्यवस्तू परमात्मा में अस्थित योग खेम को ना चाहने वाला प्रस्वाधीन अन्ता करावाला है सब और से परिपून जलाशय के प्राक्त हो जाने पर छोटे जलाशय में मनुश्री का जितना प्रयोजन रहता है ब्रह्म को तत्व से जानने वाला ब्रहमान का समस्त वेदों में उतना ही प्रयोजन रह जाता है तेरा कर्म करने का ही अधिकार है इसके फलों में कभी नहीं इसलिए तू कर्मों के फल का ही तू मत हो और तेरी कर्म ना करने में भी अशक्ती ना हो ए हे ध्रंजए तू आशक्ती को त्याग का अशिधी और अशिधी में समान वुद्धी वाला होकर योग में स्थित हुआ करतव वे करमों को कर समत्व ही योग कहलाता है इस समत्वरूप बुद्धियोग से सकाम कर्म अत्यांत ही निम्निष्ञनी का है इसलिए हेधन जाये तू सम बुध्धि में ही रक्षा का उपायत हो अर्थात बुद्धियोग का ही आश्रागहन का क्योंकि फल के हे तू बनने वाले अत्यांत दीन है सम्बुध्धी युक्त पुरुष पुन्य और पाप दोनों को इस लोग में त्याग देता है अर्थात उनसे मुक्त हो जाता है इससे तू समत्व रूप योग में लग जा यह समत्व रूप योग ही कर्मों में कुशलता है अर्थात कर्म बंदन से चूटने का उपाए क्योंकि सम्बुध्धी से युक्त ज्याने जन कर्मों से उत्पन होने वाले फल को त्याकर जन्म रूप बंदन से मुक्त हो निर्विकार परमपद को प्राप्त हो जाते जिस काल में तेरी बुद्धी मोहरूक दलदल को भली भादी पार कर जाएगी उस समय तू सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोग और परलोग समंधी भोगों से वैरागी को प्राप्त हो जाएगा भांती भांती के बचलों को सुनने से विश्लित हुई तेरी बुद्धी जब परमात्मा में अचल और स्थित ढहर जाएगी तब तू योग को प्राप्त हो जाएगा अर्था तेरा परमात्मा से नित्य से योग हो जाएगा अर्जुन बोले, हे के सव, समाधी में इस्थित परमात्मा को प्राप्त हुए इस्थिर बुद्धी पुरुष का क्या लक्षाम है? यह इस्थिर बुद्धी पुरुष कैसे बोलता है, कैसे बैठता है और कैसे चलता है? श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, जिस काल में ये पुरुष मन में इस्थित संपूरों कामनाओं को बही भात ही त्याग देता है, और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है, उस काल में वहां इस्थित परग्य कहलाता है, दुखों की प्राप्ती होने पर जिसके मन में उद्धियक ये नहीं होता, सुखों की प्राप्ती में जो सर्वताह निस्प्रहा है और जिसके राग भय और प्रोध नश्थ हो के हैं, ऐसा मुनी इस्तिर बुद्धी कहा जाता है, जो पुरुष सर्वतिस ने रहित गवा, उस सुभ या सुभ वस्तु को प्राप्त हो पुरुष ना केवल विश्रों से तो निवृत हो ही जाते हैं, परंतु उन में रहने वाली आसकती निवृत नहीं। इस इस्थित्प्रग पुरुष की आसकती भी परमात्मा का साथिकार करके निवृत हो जाती है। हे अर्जुन आशक्ति का नाशना होने के कारण ये प्रमथन स्वभाव वाली इंद्रियां यतन करते हुए बुधिमान पुरुष के मन को बलात हड़ लेती हैं, इसलिए साधक को चाहिए कि वह उन संपून इंद्रियों को वश में करके समाहित शित्थ हुए मेरे परायन होक विश्यों का चिंतन करने वाले पुरुष की उन विश्यों में आशक्ति हो जाती है, आशक्ति से उन विश्यों की कामना उत्पन होती है, और कामना में विग्ण पढ़ने से क्रोध उत्पन होता है, क्रोध से अत्यंत मूरु भाव उत्पन हो जाता है, मूरु भाव से इस स्मृति में भ्रह्म हो जाता है बुद्धी और ग्यान शक्ती का नास हो जाता है। और बुद्धी का नास हो जाने से वह पुरुष अपने इस्थिति में गिर जाता है। परन्तु अपने अधिन किये हुए अंताहकरणवाला साधक अपने वश में की हुई राग्वेश से कहित हिंद्रियों द्वारा विश्यों में विश्यों करता हुआ अंताहकरण की प्रसंता को प्राप्त हो जाता है। अंता करम की प्रशंता होने पर इसके संपून दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसंद चित्र वाले करम योगी की बुद्धी सीख रही सब और से हटकर एक परमात्मा में ही भली भाती स्थिर हो जाती है। ना जीते हुए मनुश्य और इंद्रियों वाले पुरुष में निश्य आत्मी का बुद्धी नहीं होती है। इसलिए हे महाभाव जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विश्यों को सब प्रकार निग्रह की वी हैं उसे की बुद्धी स्थिर्म। उसे नित ज्यान शुरूप परमानंद की प्राप्ति में स्थित्प्रग्य योगी जागता है। और जिस नाश्वान संसारि प्राप्ति में सब प्राणीं जागते हैं। प्रमात्मा की तत्व को जानने वाले मुनी यह वह राती के समान है। जैसे नानाप्रकार की नदियूं की जल्फ सब और से परिपून अचल प्रतिस्चित वाले संबून्दर में उसको विच्छलित ना करते हुए ही समा जाते हैं। वैसे ही सब भोग, जिस स्थित्प्रग्य पुरुष में किसी प्रकार का विकार उप्पन किये भिना ही समा जाते हैं। वही पुरुष परम शान्ती को प्राप्थ होता है, भोगों को चहने वाला नहीं, जो पुरुष संपून कामनाव को त्याकर मंता रहित, आंकार रहित और इस प्रहा रहित हुआ विचरता है, वही शान्ती को प्राप्थ होता है, अर्तात वही शान्ती को प्राप्थ होता है कीता जी का सांख योगनामक तूसरा अध्याय समात होता है